हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं एडवोकेट मुजफ्फर अली शाह साहब। सर, स्वागत है आपका news sehar India में।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर।
मुजफ्फर साहब, आज सात फरवरी है और आज के दिन जो ममता सिंह वर्सेस जेडीए जो आज सुनवाई थी, क्या कुछ सुनवाई हुई और क्या कुछ निकल के सामने आया है?
जी, आज जेडीए ने और ममता सिंह जो एपेलेंट हैं उनकी तरफ से जो ऑब्जेक्शंस हैं वो फाइल किए गए हैं। जो मेरी एप्लीकेशन थी कि मुझे भी इसमें पार्टी रेस्पोंडेंट बनाया जाए। आपको याद होगा पिछली बार जो हियरिंग हुई थी उस हियरिंग में एपेलेंट ममता सिंह और जो जेडीए है उन्होंने टाइम मांगा था कोर्ट से कि हमें मोहलत दी जाए, हम इसमें ऑब्जेक्शन फाइल करें इस एप्लीकेशन में। जो एप्लीकेशन मैंने फ़ाइल की है कि मुझे भी एज ए पार्टी रेस्पोंडेंट इस अपील में बनाया जाए ताकि मैं कोर्ट को असिस्ट कर सकूं। जो भी कोई इफ़ेक्ट्स वगैरह जहाँ पे जेडीए थोड़ा थोड़ा लापरवाही करे या बचाने की कोशिश करे तो मैं वहाँ पर कोर्ट की मदद कर सकूँ ताकि एक फ़ैसला जो है इंसाफ पे हो। उस एप्लीकेशन में आज उन्होंने ऑब्जेक्शन फाइल किए हैं। एपेलेंट ममता सिंह जी भी उन ऑब्जेक्शन आपने फाइल किए हैं और जो जेडीए की तरफ से ऑब्जेक्शन थे उन्होंने वो फाइल कर दिए आज। और पिछली डेट पे मैं ये याद दिला दूँ आपको कि आखिरी मौका दिया गया था कि अगर वो इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करके ऑब्जेक्शन फाइल नहीं करते आज तो उनका जो राइट है वो क्लोज हो जाता। तो आज उन्होंने फाइनली अपने ऑब्जेक्शन फाइल कर दिए हैं।
तो आगे क्या नेक्स्ट जो है तारीख पड़ी है या क्या कुछ निकल के सामने आया इससे?
जी, अब ऑब्जेक्शन फाइल होने के बाद इस एप्लीकेशन में अब आर्गूमेंट्स होंगे। अगली डेट जो है सताईस सॉरी सतारह फरवरी को फिक्स की है कोर्ट ने। सतारह तारीख को इस एप्लीकेशन पे अब बहस होगी, जिसमें ये बहस होगी कि क्या मुझे इस एप्लीकेशन के बाद इसको एप्लीकेशन को अलो करके मुझे पार्टी बनाना है या नहीं बनाना है। जब ये केस की जब बहस होगी उसके बाद आगे कार्रवाई जो मेन अपील में बहस के लिए ही, क्योंकि ऑब्जेक्शंस उसमें भी आ गए हैं जेडीए की तरफ से, उसमें जो रिकॉर्ड पेश करना था वो रिकॉर्ड भी पेश हो चुका है। हालांकि पहली डेट पे कोर्ट ने कहा था कि रिकॉर्ड कंप्लीट नहीं है, तो आदर्श शर्मा साहब जो वकील हैं जेडीए के, उन्होंने पिछली डेट पे कहा था सर हम कंप्लीट रिकॉर्ड पेश करेंगे। आज जब मैंने ये बात कोर्ट में रखी कि जेडीए के वकील साहब ने टाइम मांगा है, मांगा था रिकॉर्ड कंप्लीट पेश करने के लिए, तो आदर्श शर्मा सर ने कहा कि इसमें रिकॉर्ड जो है कंप्लीट, अब हमें कोई रिकॉर्ड पेश नहीं करना है, लिहाजा इसको फाइनल हियरिंग के लिए आप रख सकते हैं। तो फ़िलहाल कोर्ट ने इसमें जो एप्लीकेशन मेरी उसमें आर्गूमेंट्स के लिए इसको फ़िक्स किया है। अगली डेट पे मेरी एप्लीकेशन पे आर्गूमेंट्स होंगे, उसके बाद नेक्स्ट डेट पे पॉसिबली जो है मेन अपील में भी आर्गूमेंट्स होंगे और फैसले के लिए केस रखा जाएगा।
मुजफ्फर साहब, आप पे आरोप भी लग रहे हैं कि आप जो है एक मंशा के साथ, मतलब एक नाम को ख़राब करने के लिए, भाजपा के पूर्व डिप्टी सीएम हैं उनका नाम ख़राब करने के लिए जो है इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, नाम ख़राब उनका होता है जिनका नाम अच्छा हो।
भाजपा का नाम पहले जनता में कितना अच्छा है, कितना ख़राब हो चुका है, इसमें मुझे कोई कहने की ज़रूरत नहीं है। पूरे देश में हर जगह पे जो आवाम में एक लहर है, वो सबको पता है कि भाजपा ने क्या काम किया। मुझे कोई भाजपा से पर्सनली नहीं, लेकिन भाजपा ने जो वादा किया था, जो मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री, उन्होंने कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। उन्होंने कहा कि हम मिनिमम गवर्नमेंट, मैक्सिमम गवर्नेंस देंगे। उन्होंने कहा कि हम जो है अच्छी गवर्नेंस देंगे, क्लीन इमेज वाले लीडर्स को आगे लाएंगे। तो मैं उन्हीं की मदद कर रहा हूँ। मैं मोदी जी के जो मिशन में उनका एक साथ दे रहा हूँ, चाहे उनके पार्टी के लोग उनका साथ नहीं दे रहे हैं, लेकिन मैं उनकी विजन के साथ उनका साथ दे रहा हूँ, ताकि जो जो उनकी पार्टी के अंदर क्लीन नेता नहीं है, क्लीन लोग नहीं हैं, तो मैं उनको पॉइंट आउट कर रहा हूँ। और मोदी जी को लगता है अगर मतलब प्रधानमंत्री जी को कि हमें हिंदुस्तान में सफाई करनी है, स्वच्छ अभियान उन्होंने शुरू किया है, तो मैं एज ए नेशनल इंटरेस्ट में एज ए सिटीज़न तो उनके मिशन को आगे कर रहा हूँ। तो मोदी जी तो प्रधानमंत्री मेरे भी हैं ना, मैं तो नहीं कह सकता कि चाहिए मैं किसी पार्टी से मैं ताल्लुक़ नहीं रखता, लेकिन इस हिंदुस्तान का नागरिक होने के नाते, एज ए सिटीज़न होने के नाते, वो तो मेरे प्रधानमंत्री हैं, चाहे कोई कहे, कोई माने या ना माने, प्रधानमंत्री तो मोदी जी हैं ना। तो प्रधानमंत्री देश के प्रधानमंत्री हैं।
बिल्कुल, वो सबके हैं। हम्म।
और जब उन्होंने कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, एज ए सिटीज़न मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उनके इस मिशन में उनका कोऑपरेट कर सकूं, जहाँ जहाँ मेरे से हो सकता है, जितना मैं मेरे लेवल पे हो सकता है। आपने कहा, देखा पिछली बार भी फोर जी का इशू था, तो मेरा फ़र्ज़ था, मैंने इस इस लेवल पे अपने लेवल पे पहले ग्रीवेंस सेल वगैरह में कंप्लेंट्स की जो किया, उसके बाद एक बार आपके थ्रू मीडियम से बात भी हुई थी, और हो सकता है पता नहीं किस किस वजह से किस बात पे, लेकिन उसके महीने के बाद फोर जी रिस्टोर हुआ था।
बिल्कुल।
और मेरी वजह से खाली नहीं हुआ, लेकिन जो जिन लोगों ने उस वीडियोज़ को शेयर किया, जिन्होंने अपने कमेंट्स किए, उन सब का कलेक्टिव एफर्ट था, लेकिन किसी को तो आगे आना है।
बिल्कुल।
तो मैं भी उसी सिस्टम में इस रह के जितना मदद कर सकता हूँ सरकार की, जितना गुड गवर्नेंस में कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ, जितने सिटीजन्स के इश्यूज़ को सामने ला सकता हूँ, तो मैं ला रहा हूँ। अगर आरोप कोई लगा रहे तो बहुत अच्छी बात है। इस वजह से जो क्रिटिसिज्म होता है, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म के लिए मैं हमेशा तैयार हूँ। मैं बचपन से आज तक मेरे स्कूलिंग भी ऐसी हुई, मेरे घर वालों ने ऐसे मुझे सिखाया है कि जब भी आपको कोई अच्छी पॉइंट पे क्रिटिसाइज़ करे, कोई एक आप में कहे कि जनाब ये आप में खामी है, आपको वहाँ पर रेक्टिफाई करने की ज़रूरत लगे तो आप रेक्टिफाई करें। आपको लगता नहीं आपको गलत क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, आप किसी बड़े से पूछ लें, आपको बड़ा कहे कि नहीं ये आपको पॉइंट सही किया जा रहा है, आप इसको थोड़ा सुधारें, तो हम अपनी आदतें सुधारते हैं, अपने आप को इम्प्रूव करते हैं। तो इसी तरह से इंसान एक अच्छा इंसान बनता है। हम तो कोई पेट से कोई बंदा सीख के तो आता नहीं। और जिन लोगों को लगता है कहीं मैं मैं, मैं कोई मेरे खामी है या मैं कोई गलत बात बोली है, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे बताइए। मैं कई बार एक अपने जब मैं स्कूल में टाइम में था, यूनिवर्सिटी टाइम में, मैं शहर भी पढ़ता था कि मैं अपने दुश्मनों का बड़ा एहतराम करता हूँ, मैं अपने दुश्मनों का बड़ा एहतराम करता हूँ कि मुखालफत में मेरे से मेरी शख्सियत संवरती है। तो जो मुखालफत करते हैं उससे मैं इम्प्रूव होता हूँ, मुझे उस तराशने का वक्त मिलता है। आप देख लें, एक वक्त था मैं दो लोगों के सामने बोल नहीं पाता था, कैमरे के सामने तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब मैं ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से एक मुझे ऑफ़र आया था जब मैं लॉ स्कूल में था कि सर आपने हमारे साथ कोई प्रोग्राम पे कोई बातें बोलनी है, तो मैंने खाली इतना कहा कि thank you, बस सिर्फ इतना thank you और बस वाला रिकॉर्ड हो गया, मैं बोल नहीं पाया उसके आगे। और आहिस्ता आहिस्ता फिर मुझे मेरे टीचर्स ने, मेरे स्कूल के फ्रेंड्स जो थे, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज में जो मेरे फ्रेंड्स थे, उन्होंने इम्प्रूवमेंट कर लिया। मुझे साथ में कहा कि मुजफ्फर तो बोल सकता है, आप प्लीज़ बोला करें, आप में क्वालिटी है कोई बोलने की। ऐसे अब मुझे थी नहीं थी, मुझे नहीं पता, लेकिन इन लोगों ने मुझे बोला। और वक्त ऐसा आ गया कि मैं आजकल आपके सामने बोल रहा हूँ। पहले दो दिन तो मैं इंटरव्यू दिए तो मेरी आवाज़ में थोड़ा हिचकिचाहट थी और आहिस्ता आहिस्ता आज इम्प्रूव कर रहा हूँ, आज आपके सवालों का जवाब दे पा रहा हूँ। तो जनता के सवालों का मैं हमेशा खैर मकदम करता हूँ और जो भी सवाल जेन्युइन है मैं उसका जवाब देने के लिए तैयार हूँ।
इस Nirmal Singh केस में, Mamta Singh केस में या भाजपा के जो नेता हैं उस केस में आपको ज़्यादा ही इंटरेस्ट है? बाकी लोग मतलब कहीं पे आपको इलीगल नहीं दिख रहे हैं, इंक्रोचमेंट नहीं दिख रही है, बाकी लोगों में वो चीज़ें नहीं है, या इसके अलावा और कितने केस हैं जिसमें आप पार्टी हैं?
देखिए, हमेशा मोदी जी ने कहा कि सफाई घर से शुरू करो, तो मैंने एक पॉइंट कहा कि जनाब सबसे बड़ा मगरमच्छ अगर आप पकड़ेंगे तो छोटी छोटी मछलियाँ जो है ऑटोमेटिक साइड पे चले जाएंगे, उनको पता कि भाई यहाँ पे दाल नहीं गलने वाली। अगर आप एक इलीगल कंस्ट्रक्शन को डिमोलिश करें, आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ने मरादू फ्लैट्स जो है डिमोलिश करवाए, कम से कम डेढ़ सौ छत की बिल्डिंग थी केरला में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नो, इलीगल is illegal, तुड़वा दिया और तीन सेकंड के अंदर पूरी की पूरी बिल्डिंग डिमोलिशन हुई। क्यों? क्योंकि इलीगल कंस्ट्रक्शन थी, विदाउट परमिशन थी और साथ में एक ग्रीन जोन था, उस एरिया को ग्रीन जोन में डिक्लेयर किया था, वो कंस्ट्रक्शन हुई तीन मिनट तीन सेकंड के अंदर वो फ्लैट्स पूरे के पूरे डिमोलिश करा सुप्रीम कोर्ट में। उसके बाद एक रिसेंटली मैंने जजमेंट पढ़ी, एक बिल्डिंग बनी थी, उसमें दो टावर्स के ऊपर जो टॉप के फ्लोर्स थे वो दिल्ली में नोएडा जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके लोगों ने विदाउट परमिशन वो कंस्ट्रक्शन करने दी, क्योंकि पूरी बिल्डिंग बनी थी, उन्होंने कहा एक छत और बन जाता क्या फ़र्क पड़ता है। मेरे जैसा वहाँ पे कोई शख्स था जिसने कहा ये इलीगल हुआ है, ये विदाउट परमिशन बने। कोर्ट में मसला गया, पहुँचते पहुँचते कोर्ट का मसला जो है सुप्रीम कोर्ट तक केस गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा no, this Noida authority was in collusion with the this tower builders, ये इनसे मिल के इन्होंने ये विदाउट परमिशन कंस्ट्रक्शन करवाई है और दोनों टावर्स के ऊपर जो टॉप के फ्लोर्स हैं ये इलीगल हैं, विदाउट परमिशन इनको डिमोलिश किया जाए, और उसमें वो भी डिमोलिश हुए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई इलीगल चाहे जहाँ जितना मर्जी इलीगलिटी हो और विदाउट परमिशन है वहाँ पे होना चाहिए। तो भैया जब आप साफ सरकार की बात करते हैं, मिनिमम गवर्नेंस, मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस की बात करते हैं, तो एग्जांपल सेट करें ना। जिस दिन Nirmal Singh जी की कोठी को आप डिमोलिश करेंगे, पूरे जम्मू कश्मीर में मैसेज जाएगा कि भैया ये सरकार किसी के साथ भेदभाव नहीं करती, ये सरकार जो है ये इम्प्लीमेंट लॉ को बराबर करती है, सब इसके सामने बराबर है, चाहे कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर हो, कोई चीफ मिनिस्टर हो या कोई मेंबर पार्लियामेंट हो, लेकिन इलीगल इलीगल है, गलत कंस्ट्रक्शन हुई है, कानून के खिलाफ वर्जी हुई है, तो उसको कानून की नज़रों में बराबर माना जाएगा। एक एग्जांपल दूंगा, मैं ज़्यादा दूर नहीं जाऊंगा। कुछ साल पहले बसंत रात साहब यहाँ पे आईजीपी ट्रैफिक आए थे। जम्मू शहर के अंदर आपने देखा कि उन्होंने दो या तीन बड़े बड़ी गाड़ियों को पकड़ा, जो भी किसी अच्छे अच्छे अफसरान के बच्चों की गाड़ियाँ थी या उनके बेटे ड्राइव कर रहे थे। उन्होंने क्या आप लोगों ने मीडिया के थ्रू लाइव कवरेज की कि जहाँ देखो जी बसंत राज साहब ने आज फलानी फलानी गाड़ी पकड़ी। उसके अगले दिन से आपने रिएक्शन देखा होगा, सारे लोग प्रॉपरली जो है ट्रैफिक कानून फॉलो कर रहे थे। क्यों? क्योंकि जब बड़े को नहीं बख्शा गया तो छोटा, छोटे कौन सुनता है? तो मैसेज क्लियर गया। और उसके बाद जब से उनकी ट्रांसफ़र हुई वापस जम्मू शहर का हाल देखो, न्यू प्लॉट से लेकर जानीपुर हाई कोर्ट तक कम से कम एक से डेढ़ घंटे का जाम लगता था। लेकिन बसंत राज साहब के टाइम पे वहाँ पे आपको सिर्फ पाँच मिनट के अंदर हाई कोर्ट पहुँचते थे। आज फिर वही जाम की हालत है। आप देख लीजिए, चाहे आप नीचे वाली रोड से, पलौड़ा वाली रोड से जाएँ तब भी उतना टाइम लगता है, ऊपर वाली रोड से जाएँ उतना टाइम लगता है। कहाँ है वो सिस्टम? क्यों? क्योंकि आप छोटे छोटे बच्चों को पकड़ के चालान कर लेते हो, उस चालान से कौन देखते हैं? जब आप बड़े लेवल पे कार्रवाई करोगे, पूरी सोसाइटी एक मैसेज क्लियर जाता है। जिस दिन आपने निर्मल सिंह साहब के खिलाफ कार्रवाई की, क्योंकि वो आपके अपनी पार्टी के बंदे हैं ना, जिसने सरकार इसके खिलाफ कार्रवाई करेगी ना, इस इलीगल कंस्ट्रक्शन के खिलाफ, उस दिन पूरे रियासत में एक मैसेज जाएगा कि भैया अब कोई नहीं बचेगा। फिर उसके बाद चाहे इलीगल कंस्ट्रक्शन किसी एमएलए की और पार्टी का हो, कोई पीडीपी का हो, कोई एनसी का हो, कोई किसी और पार्टी का हो, उसके बाद देखो वो तो खुद ही डेमोलिशन करेंगे, नहीं तो कम से कम छोड़ के चले जाएंगे। उनको पता है कि भैया बुलडोज़र अब हमारे ऊपर भी चलने वाला है।
फैसला तो कोर्ट ने देना है ना।
फैसला कोर्ट देगी और हमें पूरी उम्मीद है कि इलीगल कंस्ट्रक्शन सुप्रीम कोर्ट ने जब इतने इतने बिल्डिंग्स में इलीगल और जिन लोगों ने डेढ़ सौ स्टोरीज़ की बिल्डिंग खड़ी की हो, वो तो कोई निर्मल सिंह साहब से कोई छोटे तो नहीं होंगे, उनका कोई पैसा तो उनके पास भी होगा, चाहते तो वो भी, उन्होंने तो अथॉरिटीज़ तो मैनिपुलेट करके कंस्ट्रक्शन कर ली थी, लेकिन आखिरकार तोड़ा गया ना। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कानून सबके लिए बराबर है, चाहे अमीर हो कोई गरीब हो। उन्होंने देखा नहीं कि बिल्डर है क्या है, आम बंदा है बड़ा है, उन्होंने कहा बिल्डर हो जो मर्जी हो, लेकिन इलीगल है, लॉ बराबर है। और वो मराडू फ्लैट्स रिसेंटली तोड़े गए हैं, उससे ज़्यादा पीछे नहीं जाऊंगा। और जो नोएडा वाली अभी बात की, ये भी रिसेंटली जजमेंट आई है। और कितने ऐसे केस हैं कि मैं अगर बताने जाऊं तो वक्त बहुत लगेगा। लेकिन बात यह है कि फ़ैसला जब कोर्ट देगा, और यहाँ पर जो कोर्ट जो अभी फैसला है ये सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के अंदर आएगा, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट बाइंडिंग है। और इसमें मैं नहीं कहता हूँ कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है, ये मेरी वर्डिंग नहीं है, ये जेडीए कहता है। और जेडीए ने जब अपने ऑब्जेक्शन फाइल किए हैं, अपने ऑब्जेक्शन में जेडीए ने कहा कि this is major violation, और जब major violation major violation can not be compounded. अब फैसला ये देखना है कि कोर्ट क्या करता है। और मुझे पूरी क्या कहते हैं उम्मीद है कि कोर्ट जब कानून में कागज़ देखेंगे, जब देखेंगे सात एक का नोटिस इशू हुआ है, जब देखेंगे कि 2018 से कंस्ट्रक्शन हुई है और जेडीए ने 2018 से लेकर आज तक कार्रवाई नहीं की, तो जेडीए के अफसरों पर भी कार्रवाई को मुझे उम्मीद है कि कोर्ट इस वाले एंगल पे भी थोड़ा डायरेक्शन पास करेगी कि जेडीए वाज इन कोल्यूजन, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है कि नोएडा वाज, नोएडा एक अथॉरिटी का नाम है दिल्ली में, कि Noida was in collision with the builders. इसी तरह से यहाँ पे ऐसी स्ट्रक्चर्स पास हो सकते हैं। कोर्ट लिख सकता है कि JDA was in collusion with the appellant and the violator. तो ये मैसेज जब सोसाइटी में क्लियर जाएगा, जम्मू शहर में क्या पूरे जम्मू कश्मीर में कभी भी कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन नहीं करेगा। और रिसेंटली जो अभी गाँव में परमिशन लेने की बात आई है, देखो गाँव में कि लोग परमिशन लेके घर बनाएंगे, लेकिन मैसेज तो क्लियर जाएगा ना।
बिल्कुल। चलें, शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
तो ये थे हमारे साथ एडवोकेट मुजफ्फर अली शाह साहब। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स देखने के लिए आप देखते रहें news sehar India. मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।